So hey guys, welcome back to YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं दुगनाकरण। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सिर्फ एक ही टॉपिक लिया है। यहाँ पर जो अंग होता है उसका दुगनाकरण कहाँ पर होगा, कहाँ पर नहीं होगा और स के साथ वो किस तरीके से लिखा जाएगा। तो यहाँ पर कुछ सिंपल रूल्स हैं जो आप लोगों को याद रखने हैं, जो बुक में रूल्स हैं या जो आपने कहीं और से पढ़े हैं, हो सकता है वो थोड़े कंफ्यूजिंग हो, तो हमें वो नहीं याद करने, हमको ये वाले याद करने हैं जिसमें सिंपल हम कॉमन सेंस लगाकर भी ये याद रख सकते हैं। ठीक है, तो इसके अलावा कुछ भी डाउट रहता है आप लोगों को तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं या हमारा telegram group ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है अंग और सर। अब यहाँ पर दुगना होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करता है हमारे वर्ड पे। ये रूल है कि अंग के साथ अगर स होता है या र होता है तो वो किस तरीके से लिखा जाता है, वो इस तरीके से लिखा जाएगा। ठीक है, अगर स है तो वो सिर्फ इसी तरीके से आएगा, अगर स के साथ र भी है तो वो इस तरीके से आएगा। ठीक है, अगर अंग के साथ सिर्फ स है तो वो ये है, अगर ये दोनों है तो वो ये वाला बनेगा। र के लिए उसको दुगना कर दिया जाता है। ठीक है, तो दुगना होगा भी और नहीं भी होगा। होगा तब जब र भी है साथ में, और नहीं होगा जब सिर्फ स है। ओके, नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट अब आप लोगों को एक चीज ध्यान में रखनी है, जब अंग के साथ कोई भी अप स्ट्रोक या कोई भी डाउन स्ट्रोक आते हैं तो वहां पर हमें उसको दुगना करना है। वो किस सिचुएशन में, देखिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा एग्जाम्पल दे देती हूँ। ये सेकंड वाले के जैसे हमको लिखना है लंगर, तो लंगर में देखिए जो ल होता है वो इस तरीके से होता है, ये हमारा नीचे से ऊपर जा रहा है तो ये अप स्ट्रोक है। ओके, जो नीचे से ऊपर जाते हैं वो अप स्ट्रोक होते हैं क्योंकि वो अप साइड में जा रहे हैं, और जो ऊपर से नीचे आते हैं वो डाउन स्ट्रोक होते हैं, उसको रेखाक्षर कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है लंगर, तो अब इसमें देखिए ल जो है वो ऊपर जा रहा है और साथ में अंगर, अंग की जो होती है ये बिंदी होती है, अनुस्वर होता है और साथ में ग र, तो जब र आ जाता है तो बेसिकली उसको हमने बड़ा कर देना है, ल अंगर, इस तरीके से। उसके बाद जैसे नेक्स्ट अगर हम ले लेते हैं जिगर, ये जिगर ऐसे ले लेते हैं अगर, ठीक है, तो ज के लिए ज किस तरीके से बनाया जाता है, ये हमारा ज हो गया, तीसरा साउंड है इसलिए लाइन को कट करके बना दिया, और ग र के लिए ये, ठीक है। बट यहाँ पर क्या है, बेसिकली ये जिगर नहीं बनेगा, ये जिंगर बनेगा, यहाँ पर अंग भी होना चाहिए, जिंगर, ठीक है, इसलिए अंग के लिए और ग र के लिए हमने उसको बड़ा कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि आपने पहला देखना है, सिर्फ पहला अक्षर क्या है उस हिसाब से ही आप रूल अप्लाई करेंगे। अगर वो इस तरीके से है, नीचे आ रहा है ऊपर जा रहा है, तो वहां पर ये रूल अप्लाई होगा, साथ में र आ रहा है तब, ठीक है। और नेक्स्ट अगर मैं बताऊं आप लोगों को, जैसे कि अगर हमने लिखना है शंकर, तो किस तरीके से, ये हमारा हो गया स, स के लिए हम इस तरीके से भी लिखते हैं, और जो हमारा वृत्त भी है तो हम वृत्त वाले को देखते हैं, ये स और ये अंकर, शंकर। अब यहाँ पर क्या है, देखिए ये बड़ा हुआ है क्योंकि साथ में र भी आया है, अगर र नहीं होता तो स और क को या फिर स अंक को हम सिर्फ इस तरीके से लिख सकते थे। ओके, अब यहाँ पर आपको कुछ और याद रखना है, जो है थर्ड साउंड, हमारा थर्ड रूल क्या बोलता है वो, अंक के साथ अगर कोई आड़े रेखाक्षर आते हैं तो हमारा जो दुगनाकरण रूल है वो अप्लाई नहीं होगा। जिस तरीके से अब हम इसके एग्जाम्पल एक बार देख लेते हैं। जो आड़े रेखाक्षर है वो है हमारे स्लीपिंग लाइन वाले, ठीक है, जैसे कि क हो गया, ख हो गया, ग हो गया, इस तरीके से जो भी होती है। तो अगर हमको लिखना है कंकर, तो वो किस तरीके से होगा, तो क जो है वो हमारा स्लीपिंग लाइन वाला है, ये क और ये अंकर। तो अब यहाँ पर क्या है, क जो है हमारा स्लीपिंग लाइन है, इसलिए हमने उसके साथ अंकर के लिए उसको छोटा रखा है, वो दुगना नहीं हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो कर्व है ये हमारा र के लिए आया है, क्योंकि र के लिए हम ऐसे हुक लगाते हैं, ठीक है। तो उसके बाद अगर मैं एक और एग्जाम्पल लूँ, जैसे हमें लिखना है घंघर, तो इस तरीके से घ और अंघर सेम। अब यहाँ पर कहने का मतलब ये है जो भी लेटे हुए अक्षर आते हैं, आड़े रेखाक्षर आते हैं, उनके साथ आपको इसको दुगना नहीं करना है, वो सेम रहने वाला है। एक और चीज़ है, ये आप ऑप्शनल ले सकते हैं। जैसे देखिए जो श होता है हमारा वो इस तरीके से आता है, ऊपर से नीचे, है ना, लेकिन अगर श के अलावा सभी के साथ ये दुगना नहीं होगा, ठीक है। जैसे अगर हमको लिखना है बैंकर, तो बैंकर में क्या है, ये बै और ये अंकर, बैंकर। तो अब यहाँ पर क्या है, ये भी नीचे आ रहा है और श भी नीचे आता है, लेकिन यहाँ पर इनके साथ दुगना नहीं हुआ है, इनके साथ दुगना हुआ था। तो ये आप लोगों को एक बात ध्यान रखनी है, जो डाउन वाले आ रहे हैं डाउन स्ट्रोक के साथ सिर्फ श के साथ ये दुगना होगा और बाकी किसी के साथ नहीं होगा, ठीक है, चाहे वो इधर से आ रहे हो, चाहे वो इधर से आ रहे हो, चाहे वो कोई भी हो। तो अब ये तीन रूल जो आप लोग समझ लेंगे तो बहुत ईजी होने वाला है। आप इसके फाइव फाइव वर्ड्स प्रैक्टिस कीजिए तो आप लोगों को ये सिंपली आ जाएगा, ठीक है, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। अगर हमको लिखना है डंगर, तो अब ड जो है वो डाउन है, है ना, ड और ये अंगर, डंगर। अब इसमें डबल क्यों नहीं हुआ है, क्योंकि ड जो है वो डाउन है और श के अलावा जो भी डाउन होंगे उसमें ये दुगना नहीं होगा। अगर यहाँ पर देखिए, मैं एक और बार बता देती हूँ इसका। अगर मैंने लिखा है डंगर, तो यहाँ पर ये ड और ये अंगर, तो यहाँ पर ये दुगना नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि यहाँ पर ये श नहीं है। अगर श होता सिर्फ श के साथ ही ये दुगना होगा, बाकी कोई भी डाउनवर्ड स्ट्रोक होते हैं उसके साथ दुगना नहीं होगा। बाकी एक क ख वाला बताया, जहाँ पर क ख होगा वहां पर दुगना नहीं होगा। उसके साथ ही ये वाले जो ऊपर डिस्कस करें हैं, जो ये वाला डाउन स्ट्रोक वाला है, अप स्ट्रोक वाला, ये वाला नीचे मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो बेसिकली रूल सिर्फ यही तीनों है, तो यही तीनों आप लोगों को याद रखनी है। इसके अलावा एक और चीज़ हम ले सकते हैं, ये तो हो गई रूल की बात, ठीक है, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा लॉजिक और थोड़ा सा कॉमन सेंस वाला काम करना है तो वहां पर ये किस तरीके से हो सकता है। देखिए अगर हम लिखते हैं बैंकर, तो हमें ये रूल के अकॉर्डिंग लिखना पड़ेगा इस तरीके से, है ना। ये क्यों, अगर हम इसको ना बनाएं और इसको लॉन्ग करके लिखें तो ये बनेगा बै और अंकर इस तरीके से। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो है बिल्कुल सिंपल है, इसमें कोई भी कोण नहीं बन रहा है। कोण यानी कि आप लोगों का वहाँ पर थोड़ा सा ट्रायंगल या थोड़ा सा कर्व बनना चाहिए इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर सेमी सर्कल बोल सकते हैं या फिर यहाँ पर ट्रायंगल बोल सकते हैं। तो आपको इस तरीके के शेप मिलने चाहिए। ये आप अपने रूल्स के अलावा जो है अपने नॉलेज के अनुसार समझ सकते हैं। तो यहाँ पर जहाँ पर आप लोगों को ट्रायंगल मिलेगा, थोड़ा सा ये कर्व मिलेगा, थोड़ा सा वो वाला आप लोगों का करेक्ट होगा। अब वो क्या है, जो ये रूल है इसमें पूरा अप्लाई होता है। देखिए अगर श है, श के साथ अगर हम इसको इस तरीके से बनाएंगे तो यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हैं क्योंकि श के साथ र बनेगा ही नहीं ऐसे वाला, ठीक है, इसलिए श के साथ इन्होंने कंप्लीट दे दिया है। नेक्स्ट अगर मैं लूँ यहाँ पर जैसे लंगर, तो लंगर के साथ इस तरीके से और यहाँ पर इस तरीके से, यहाँ पर देखिए ये जो बना रहे हैं हम तो ये वाले इनके लेटर में ही काउंट हो रहे हैं, लेकिन र हमको यहाँ पर जो इन्होंने बनाई है ये अलग से बनाना है। ये बैंग कर, ये जो र है ये अलग से बन रहा है, लेटर में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर आप लोग इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि जहाँ पर ये शेप नहीं आ रहा है तो वहाँ पर ये रूल अप्लाई नहीं होगा, पूरा सिर्फ इसी तरीके से अप्लाई होगा जिस तरीके से आपको समझाया गया है। सो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.